Hello friends, I am Neema and welcome to my channel cooking with Neema. Friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब फिट एंड फाइन होंगे। तो आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मैं बहुत ही चटपटी सी और एकदम खट्टी मीठी भेलपुरी की रेसिपी। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कि हमारे बच्चों को और हमें बहुत ही पसंद होती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिल्कुल मार्केट में या गली में जो ठेले वाले भेल लगाते हैं, भेल देते हैं हमें, बिल्कुल वैसी ही खट्टी मीठी और चटपटी सी भेल की रेसिपी। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारी भेलपुरी, बहुत यमी और टेस्टी सी, साथ ही कुछ खट्टी मीठी और एकदम चटपटी सी भेलपुरी है जिसे हमने थोड़े ही समय में घर में बना लिया है। और साथ ही फ्रेंड्स ये बहुत ही हाइजीनिक है, आप घर में बनाएंगे तो आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है और साथ ही टेस्टी भी है। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं इसके लिए मैंने क्या-क्या चीज़ों का यूज़ किया है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई को रख दिया है गैस पर और इसमें डाला है मैंने कुकिंग ऑयल। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हैं कुकिंग में वहाँ पर वही कुकिंग ऑयल आपको लेना है और इसे थोड़ा गर्म कर लिया है मैंने। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच से भी कम राई। जब राई हमारी चिटक जाएगी तो हम गैस बिल्कुल स्लो कर देंगे, सिम कर देंगे। और इसमें मैंने यहाँ पर डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर। डायरेक्ट हल्दी पाउडर को ही यहाँ मैंने ऑयल में डाला है और गैस बिल्कुल कम कर दी है। और अब मैंने इसमें ऐड कर दी है परमल, जिससे हमें भेलपुरी बनानी है वो। और इसे हम एक मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स इस तरह से ऑयल में जब हम ये परमल डालते हैं तो इससे अच्छी क्रंची और करारी हो जाती है। इसका जो मॉइस्चर होता है वो पूरा ख़त्म हो जाता है और बिल्कुल क्रिस्पी हो जाती है। डायरेक्ट जब हम भेल बनाते हैं और बिना फ्राई करे भेलपुरी में इस तरह का परमल यूज़ करते हैं तो वो बहुत ही सॉफ्ट होता है, गिचगिचा सा होता है। तो यहाँ पर मैंने इसमें अब डाल दिया है थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम सूखे मसाले बाद में डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाला है थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और साथ ही थोड़ा सा नमक, ताकि बस परमल में अच्छी सी कोटिंग हो जाए नमक की और टेस्ट अच्छा आए। और ये जो हमारी परमल है ये बहुत ही क्रंची सी और करारी हो जाएगी। बस एक मिनट के बाद आपको गैस बंद कर देना है और इसे हम निकाल लेंगे। और आप फ्रेंड्स देखेंगे कि इस तरह से आपको खुद ही फ़र्क पता चलेगा कि जो हमारी परमल है बिल्कुल क्रंची हो गई है एकदम से और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो एक दो मिनट बाद मैं इसको यहाँ पर निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं अच्छे से ब्राउन हो गई है, येलो कलर इसमें बहुत ही अच्छा आ गया है, वाइट वाइट नज़र नहीं आ रही है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आगे के सारे सामान। तो यहाँ पर मैंने लिया है बारीक कटा हुआ प्याज, इसे बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके रखा हुआ है और इसको मैंने यहाँ पर मिला दिया है। साथ ही अब मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च बिल्कुल बारीक कटी हुई। अगर आप बिल्कुल छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर डाला है एक बड़ा प्याज टमाटर। टमाटर के बीज मैंने सारे हटा दिए हैं, उसका जो आउटर वाला हिस्सा है उसे अच्छा बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और साथ ही अब मैंने यहाँ पर डाला है एक चम्मच चाट मसाला।
साथ ही मैं यहाँ पर डालूँगी एक चम्मच आमचूर पाउडर। अगर आप आमचूर पाउडर नहीं डालना चाहते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पर आप नींबू का रस भी यूज़ ले सकते हैं। और साथ ही मैं यहाँ पर डालूँगी थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर अच्छे तीखेपन के लिए। और इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको जब भी खाना हो भेलपुरी आप उसी समय बनाइए। सारी चीज़ों की तैयारी करके आप पहले से रख सकते हैं। परमल को अच्छे से सेक करके रख सकते हैं, चॉपिंग सारी करके रख सकते हैं और जब बच्चों को खाना हो तब फटाफट मिक्स करके इन सब चीज़ों को दे सकते हैं ताकि इसका क्रंची करारापन ऐसे ही बना रहे। और अब मैं इसमें यहाँ पर डाल रही हूँ हरे धनिए की चटनी, हरा धनिया और पुदीना की जो मिक्स चटनी मैंने बना रखी थी वो, और साथ ही दो चम्मच टमाटो केचप। इससे थोड़ा सा मीठापन और खट्टापन, तीखापन सारे ही फ्लेवर हमारी इस भेलपुरी में आ जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने डाला है दो चम्मच टमाटो केचप और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपको मिक्स इसको बहुत देर तक करना है और अच्छे से करना है ताकि इसके सारे फ्लेवर अच्छे से मिक्स हो जाएं और सारी परमल इसमें मसाले अच्छे से मिक्स होकर एक जैसी हो जाएं। तो यहाँ पर इन सारी ही चीज़ों को मैं करीबन एक मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि हमारे जो हमने मसाले डाले हैं वो सभी सारी परमल में अच्छे से कोट हो जाए। तो एक मिनट करीबन मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और बस फ्रेंड्स इतना सा ही टाइम हमें लगता है घर पर भेलपुरी बनाने में, ज़्यादा टाइम आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और जब आप इसे टेस्ट करेंगे तो आपको कुछ खट्टी, कुछ मीठी, कुछ तीखी ये भेलपुरी लगने वाली है और बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है। आप यहाँ पर इसमें ऊपर से धनिया भी ज़रूर डालें। मेरे बच्चों को धनिया पसंद नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पर नहीं डाला है, बट आप इसमें धनिया भी ज़रूर डालें। और साथ ही मैंने यहाँ पर ऊपर से डाली है बिल्कुल बारीक वाली नमकीन। और एक आप ये नहीं डालें तो यहाँ पर बिल्कुल बारीक जो नायलॉन वाले सेव आते हैं, बिल्कुल भुजिया से भी ज़्यादा बारीक, वो भी इसमें डाल सकते हैं और मिक्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बस तैयार है आपकी झटपट भेलपुरी। ये फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी लगती है, साथ ही एकदम से खट्टी, तीखी, मीठी सारे इसमें फ्लेवर्स आते हैं और बच्चों को तो स्पेशली बहुत ही पसंद आती है। तो जब भी आपका कुछ स्नैक्स खाने का मन करे तब आप इसे झटपट से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साइड में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye bye.